चलिए चोटी सी वीडियो में देख जान लेते हैं कि क्या आज का GMP चल रहा है संसेरा और स्टिफरेंस IPO में जो अभी तक दो IPO जो मार्केट में लिस्ट हैं तो उनका क्या GMP चल आए वो देखने वाले हैं उससे पहले इस वीडियो को लाइक करें और ऐसे इंफोर्मेटिव वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही वेल आइकन को प्रेस करके अल कर ले तक कि हमारा जो भी वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा आप अपना सपोर्ट जरूर करिएगा चलिए देख लेते हैं सलसे राइजिंग आइप्यू का यह आइप्यू का कल एलॉट्मेंट आगा 21 सेटमबर को एलॉट्मेंट आगा रिफंड बाइस को आ जाएगा 26 सेटमबर को आ जाएगा आपका सेयर दीमेट अकाउंट में 24 को लिस्ट हो जाएगा रिफंड के लिए बता दें कि अगर आपका 21 तारी को लाजमेंट आ आएगा अलाट्मेंट में ही maximum रिफंड आ जाते हैं वो तुरंट आ जाता है इसे अलाट्मेंट आपको नहीं मिला तो refund आजाते हैं अगर कई बार होता है कि refund अगली बार आता है मतलब 22 तारीको अगर उस टे में नहीं आया तो कम से कम 6-7 बिजनस यानि वरकिंग डे में आप वेट करिए का आपके अकाउंट में आटोमेटिकली वह पैसे आजाएंगे पेनिक नहीं होने का मिनीमम एक लॉट बीच सेर 14,880 रुपेश में रखा गया है इसका जो अभी तक का जी अमपी चल रहा है 40 रुपेश चल रहा है अगर हम परसेंटेज में इसको कनवर्ट करें तो एक जक्ट तो नहीं लेकिन 5-6 प इसका क्या है बिजनेस मौडल क्या है आईपीओ का पावार सब मेने कवर किया है उपर आई बटन पर डिस्क्रिप्सण में लिंक होगा या किस्क्रीन गंफी आज चर्ट सर करेंगा आप जरूर देखिए अब को offer for sale रखा गया 30 करोड रखा गया है IPU का refund 28 को आ जाएगा और sorry allotment 28 को आएगा और refund 29 को आएगा 30 तारी को DMAT account में share को create करे दे जाएगा 1 October को list हो जाएगा minimum एक lot है 85 share 14,875 रुपया इसका जो GMP चल रहा है 205 रुपय चल रहा है अगर हम इसको percentage वे में convert करके बताएं तो लगभग यह 119 परसेंट अभी तक का यह profit गया है मतलब इसमें अभी गिरावट हुआ है जहां जैसे 260 रुपय चल रहा है इसका price तो इसमें गिरावट हुआ है तो यह रहा आज का GMP कमेंट करके आप अपना सुझा जरूरु दे सकते हमसे और अपना जो भी डाउट हो कमेंट करके पूछ सकते हैं ऐसे फॉर्मेट्व वीडियो देखने के लिए इस चैनल को जरूरु सब्सक्राइब करिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो धन्यवाद